जो हम लोग अब स्टार्ट करने जा रहे हैं वो हम लोगों ने जितना पढ़ा हुआ है वर्ब के बारे में, हेल्पिंग वर्ब के बारे में पढ़ा हुआ है। देखो हेल्पिंग वर्ब के कितने पार्ट होते थे जो है, और हेल्पिंग वर्ब का दूसरा नाम क्या होता है, Auxiliary verb होता है। और Auxiliary verb या हेल्पिंग वर्ब कितने पार्ट होते हैं, दो पार्ट। एक क्या होता था प्राइमरी ऑक्सिलरी और एक क्या होता है मॉडल ऑक्सिलरी होता है। अब प्राइमरी ऑक्सिलरी में क्या क्या आता था, is am are was were, उस और क्या क्या आता है, do does did आता है, और क्या आता है, हैज have had आता है। दू, जो उसका दूसरा पार्ट होता है उसमें क्या आता है, उसे हम क्या बोलते हैं, मॉडल ऑक्सिलरी। अब मॉडल ऑक्सिलरी में क्या आता है, will shall can, ये सब के बारे में बताया हमने। जो अब जो आपने पढ़ा हुआ है उसके एग्जाम में क्वेश्चन कितने आए हुए हैं, अब उसको हम सॉल्व करते हैं। मैंने हमको कितना सॉल्व करना है, हंड्रेड क्वेश्चन प्लस करना है। हमने बताया था अकॉर्डिंग टू माई प्रॉमिस, जैसा हमने कहा था उतने क्वेश्चन को सॉल्व करना है, पचास आज करना है, फिर कंटिन्यू करना है। तो हम लोग के एग्जाम में कैसे कुछ हम लोगों ने पढ़ा हुआ क्या सही पढ़ा है कि नहीं पढ़ा हुआ, इसको हम कैसे अंदाजें, तो हम ये चेक करेंगे एग्जाम में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। समझा, जो एग्जाम में आ रहा है, जो हम तैयारी करें उसमें आ रहा है। तो अब स्टार्टिंग पहले क्वेश्चन से करने लिखा हो, when are you dash to write to your friend, समझना when are you. अब यहाँ पर कौन सा वर्ड आ गया हमारे पास, आर वर्ड आ गया। बहुत आराम से देखना कौन सा वर्ड आ गया, आर वर्ड आ गया। अब आप ये बताओ is am are was were के बाद बताओ, is am are was were के बाद क्या क्या आ सकता है, या तो I N G आएगी या तो क्या आएगी, थर्ड फॉर्म आएगी। थर्ड फॉर्म कब आएगी उसका भी एग्जांपल बता देंगे, हो सकता हो जो। अब बताओ यहाँ पर जो है, पहले ये बताओ यहाँ पर बताओ हम कौन सी वर्ड लगाएंगे, I N G लगाएं या ये थर्ड फॉर्म लगाएं, क्या लगाएं हम, I N G. इसका मतलब कहना क्या चाह रहे हैं आप जो है, व्हेन आर यू गोइंग, कब आप लिखने जा रहे हो, to write to your friend, अपने दोस्त को तुम कब लिखने जा रहे हो, इसका मतलब रहे वर्ड आ गए यहाँ पर जो है। अब एक बताओ समझ लो is am are was were के बाद समझने का, is am are was were के बाद थर्ड फॉर्म कब आती है, इसको यहीं बताएं ताकि आगे आपको प्रॉब्लम ना आए। थर्ड फॉर्म कब आती है इसका मतलब क्या निकलता समझते हैं। जैसे हमने बोला, हमने एग्जांपल आपको बताया था, लिखा हुआ था द लायन, समझना the lion was killed, the lion was killed. अब बताओ यहां पर क्या कहना चाह रहे हैं, शेर ने जान मारा किसी की या शेर को मारा गया, शेर को, द लायन जैसे ही वाज वर लगा थर्ड फॉर्म लग, इसका मतलब पूरा बोझ किसे पड़ रहा है, लायन पे पड़ रहा है। मतलब लायन कुछ नहीं कर रहा है, फिर कौन करेगा, करेगा कुछ और, लेकिन जो, जो ऑब्जेक्ट होगा, मतलब जो जो जिस पे इफेक्ट पड़ेगा वो कौन होगा, शेर होगा। इसका मतलब द लायन वॉज किल्ड, मतलब शेर ने किसी को मारा नहीं, शेर ने क्या किया, शेर को क्या किया, मारा गया। दूसरा एग्जाम्पल देखो, हमने बोला I, I beat, full stop, I beat you, मैं आपको क्या करता हूं, पीटता हूं, मैंने पीट, पीटता हूं, समझ में आ गया। अब देखो हमने अगर ये बोल दिया I am बीटन, समझना I am बीटन, अब बताओ इसका मतलब क्या हुआ, मैंने पीटा नहीं, क्या देखो जब is M R was के बाद थर्ड फॉर्म लग जाती है, मतलब मेन मतलब मेन विक्टिम कौन बन जाता है, जो स्टार्टिंग में आता है। इसका I am beaten का मतलब मैं, मैंने पीटा नहीं, क्या मुझे पीटा गया। समझ में आया? अच्छा, हमने बोला, हमने बोला कि द वर्क इज कंप्लीटेड, इसका मतलब क्या हो जाएगा, वर्क पूरा किया गया। समझ में आ गया? तो जब भी इज एम आर वर्क के बाद तो ये पैसिव वॉइस ही बन गई अब जो है, तो इसका यहाँ पर क्या हो जाएगा, गोइंग हो जाएगा। अगला हमारा क्वेश्चन है I dash blood in the hospital tomorrow. अब बताओ टुमारो वर्ड क्या किसको बताता है, समझना। टुमारो वर्ड फ्यूचर का होता है और फ्यूचर के लिए हमारे पास दो वर्ड होते हैं, कौन कौन से होते हैं बताओ। फ्यूचर का या तो विल होता है या तो क्या होता है, शैल होता है। तो हमने आपको बताया था कि विल, विल का यूज सामान्यतः सभी के लिए विल ही का यूज करते हैं, बहुत ज़्यादा इसमें कोई काम। अब बताओ हैव लगेगा नहीं क्योंकि बातें फ्यूचर की कर रहा है। बताओ वाज लगेगा नहीं क्योंकि वाज किसकी बात करता है, पास्ट की बात करता है। बताओ हैड किसकी बात करता है, पास्ट की बात करता है। बचा कौन सा हमारे पास, विल. इसका मतलब इनके कहने का मतलब क्या निकला, I will donate the blood tomorrow, मैं कल ब्लड क्या करूंगा, डोनेट करूंगा। समझ में आ रहा है कि बाउंस हो रहा है। अगला क्वेश्चन देखो, उसके बाद <clears throat> इसका मतलब सी वाला हो जाएगा। अगला लिखा हुआ the players return to the dilapidated, dilapidated का मतलब टूटा फूटा होटल, मतलब खिलाड़ी क्या हो गए, वापस हो गए, टूटे फूटे होटल में वापस आ गए। That dash them, that hotel, बताओ यहां पे देखो ये क्या लिखा हुआ, होटल। दैट का मतलब होता है जो, समझना, दैट का मतलब क्या होता है, जो। जो क्या था, was allocated to, was been. देखो कभी भी समझना, कभी भी इज, एक बात अभी क्वेश्चन भी आगे आएगा इसलिए पहले बता दें आपको, is am are, is am are was और वर के बाद कभी भी बीन नहीं आता। क्या नहीं आता, बीन नहीं आता।
हैव के बाद आता है।
हैड के बाद आएगा, हैड के बाद आएगा, लेकिन इसके बाद कभी भी बीन नहीं आता। अब बताओ इसका मतलब यहां पर क्या लिखा हुआ है, वाज बीन, गलत हो जाएगा। यहां पर क्या लिखा हुआ है, दैट, समझना, दैट हैड एलोकेटेड, जो दिया गया था, एलोके आवंटित किया गया था, इसका मतलब क्या हो जाएगा यहां पर, दैट वाज ऑलो। देखो वाज आया, कौन सी फॉर्म आ गई, थर्ड फॉर्म। इसका मतलब ये होटल जो था इसे क्या किया, किसी ने क्या किया था, आवंटित किया था। नहीं समझ आया, इसे किसी ने क्या किया था, आवंटित किया था इनको, मतलब ये किसी, किसी ने इनको क्या किया था, होटल ने किसी को नहीं दिया कुछ, होटल को क्या किया गया था, दिया गया था, शेर को मारा गया था, समझ में आया, मुझे क्या किया गया था, पीटा गया था, समझ में आया। अब देखो होटल वॉज एलोकेटेड, मतलब होटल को क्या किया गया था, दिया गया था, आवंटित किया गया था, समझ में आया। क्वेश्चन कुछ ऐसा लगाते हो फिर दिमाग में आने लगेगा, आइडिया बनने लगेगा। हम अगले क्वेश्चन पे आज लिखा हुआ Mariam dash to anyone as as she as she was angry, समझना।
मरियम नाम है, सिंगुलर है कि प्लूरल है? सिंगुलर है। अब देखो यहाँ पर नॉट स्पोक, तुरंत ही नॉट नहीं आएगा तो डू आना चाहिए, डज या तुरंत ही नॉट नहीं आता कभी भी जो है। डिड नॉट, अब देखो यहाँ पर तो क्या ये वाला होगा, डिड नॉट स्पोक? नहीं, क्यों नहीं होगा? Because we know very well that after do, does और did the main verb, the first form of the main verb is used. Main verb की कौन सी फॉर्म आती है? फर्स्ट फॉर्म। और फर्स्ट फॉर्म में कौन सी फॉर्म? बेस फॉर्म। अब बताओ यहाँ पर क्या डिड नॉट स्पोकन गलत, स्पोक गलत, नॉट स्पोक की कोई वर्ड ही नहीं आया हुआ है। यहाँ पर क्या हो जाएगा? डिड नॉट स्पीक, डिड आया हुआ है, वर्ब की कौन सी फॉर्म आई हुई है? फर्स्ट फॉर्म आई हुई है। समझ में आ रहा है? कोई प्रॉब्लम हो रही है यहाँ तक? फर्स्ट फॉर्म आती है। क्वेश्चन कब आया हुआ है? एमटीएस का ये क्वेश्चन आया हुआ है, दो हज़ार उन्नीस में आया हुआ है। क्वेश्चन सब देखते चलो नीचे जो है। अगला हमारा क्वेश्चन लिखा हुआ है आर नेबर्स थ्रेटेंड। थ्रेटेंड का मतलब होता है धमकाना, धमकी देना। Our neighbours threatened to call the police, मेरे ने, मेरे पड़ोसी ने क्या किया, मुझे धमकाया। जैसे कि सामान्यतः लोग क्या करते हैं, धमकाते हैं, नाली कोई मैटर हो जाएगा धमकाएंगे, अभी फोन लगाते हैं, पुलिस बुलाते हैं भी जो है धमकाया। इफ वी, अब बताओ बातें देखो जो चल रही हैं, बताओ कब की चल रही बातें, पास्ट की चल रही हैं। अब बताओ हमको पता है कि बताओ हैज का यूज पास्ट में नहीं करते, प्रेजेंट में करते हैं। हैव का यूज पास्ट में नहीं करते, प्रेजेंट में करते हैं। डज का यूज पास्ट में नहीं करते, प्रेजेंट में करते हैं। पास्ट में किसका यूज करते हैं? डिड का। डू डज का यूज किसमें करते हैं? प्रेजेंट में करते हैं। Is am are was were का यूज किसमें करते हैं? प्रेजेंट में करते हैं। हैज हैज हैव का यूज कहाँ पे करते हैं? प्रेजेंट में करते हैं। हैड का यूज कहाँ पे करते हैं? पास्ट में। डिड का यूज कहाँ पे करते हैं? पास्ट में करते हैं। यहाँ पर कौन सा हो जाएगा? डिड नॉट, क्या हो जाएगा? डिड नॉट स्टॉप आया भी है, यहाँ पे देख सकते हैं स्टॉप आया हुआ है, इसका मतलब ये लगेगा नहीं, समझना, स्टॉप आया ये लगेगा नहीं। कंफ्यूजन किसमें? डज में, तो इसका मतलब ये डज डिड क्यों लगाया जाएगा? क्योंकि बातें कब की हो रही हैं? पहले की बात है, धमकाया था मुझे जो है। अगला हमारा क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आर टॉडलर्स ब्रेन, एक टॉडलर्स का brain dash pretty much fully, बस आपको देखना ही है, यहाँ पे ध्यान दो, डैश डेवलप्ड, समझ लिखा क्या हुआ? डेवलप्ड। अब बताओ यहाँ पर क्या क्या हम लगाएंगे, एक ब्रेन की बात कर रहा है, एक सिंगुलर यहाँ पर है। अब बताओ यहाँ पर हम क्या लगा देंगे, क्या लगा देंगे? इज लगा देंगे। Is pretty much fully developed by the age of three, मतलब एक बच्चे का दिमाग तीन साल में क्या होता है, पूरा होता है। इसका मतलब ये आज की बात नहीं, ये रेगुलर की बात हो रही है, समझ ये अभी की बात नहीं चल रही ना पास्ट की बात चल रही है। परमानेंट, जैसे हमने बोला कि पानी जो है सौ डिग्री पर उबलता है, तो क्या बताओ आज सौ डिग्री उबलता था, कल क्या एक सौ पचास पे उबलेगा, परसों क्या पचास पे उबलेगा, नरसों क्या दस डिग्री पे उबलेगा? ये परमानेंट एक्शन है, तो जो परमानेंट एक्शन होता है वो किसमें होता है? प्रेजेंट में होता है। इसलिए यहाँ पर हम क्या लगा देंगे? इज लगा देंगे, वाज नहीं लगा देंगे। मतलब टॉडलर्स ब्रेन का मतलब कि छोटे बच्चे का दिमाग तीन साल में समझदार थोड़ा थोड़ा होने लगता है। अगला हमारा क्वेश्चन क्या है, लिखा हुआ वाइल इन रोम, जबकि रोम में वी मस्ट एज रोमन्स, हमें चाहिए एज जैसा रोमन्स, रोमन्स लोग क्या करते हैं, इज गलत हो जाएगा। रोमन्स का मतलब रोमन के लोग, पीपल ऑफ रोमन। अब बताओ वॉज गलत। अब बताओ क्या हेड होगा, गलत। क्या हो जाएगा, डू. डू का मतलब क्या होता है यहाँ पर, करना। यहाँ पर ये मेहनत का काम कर रहा है। While in Rome we must as Romans do. Do का मतलब क्या होता है, करना। अगला क्वेश्चन क्या है हमारा जो है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है dash you hear the press. देखो यहाँ पर देखना है, हियर वर्ड आ गया। बताओ हियर कौन सी फॉर्म है, फर्स्ट फॉर्म है। अब बताओ क्या है के बाद फर्स्ट फॉर्म लगती है, क्या हेड के बाद लगती है, क्या बताओ हैज के बाद लगती है, क्या लगेगा, डिड के बाद, क्योंकि इन तीनों के बाद कौन सी फॉर्म लगती है, थर्ड फॉर्म लगती है। अब बताओ ये क्वेश्चन कब आया हुआ था। अगला हमारा क्वेश्चन क्या है, लिखा हुआ द रेलवे कोचेस, समझना यहाँ पर द रेलवे पैसिव का काम पड़ेगा, द रेलवे कोचेज डैश। अब बताओ ये सिंगुलर है कि प्लूरल है, बताओ प्लूरल है। अब बताओ इज हमारा कैंसिल, इज हमारा कैंसिल, समझ में आया? समझ देखो कितना आसान क्वेश्चन ये है, किस टाइप का कैसे कैसे एग्जाम में आता है। इज इज कैंसिल क्यों है कैंसिल है, क्योंकि यहाँ पे एक वर्ड कैसा है, नाउन कैसा है, प्लूरल है। अब बताओ ये लगाएँ कि ये लगाएँ, बताओ आपको फैसला करना है। हाँ क्या लगाएँगे, बी वाला लगाएँ। क्यों बी वाला लगाएँगे, क्योंकि हमको मालूम मालूम है is am are was were के बाद, is am are was were के बाद जो वर्ब आती है वो कैसी होती है, थर्ड फॉर्म में होती है, फर्स्ट फॉर्म में कभी भी नहीं होती। मीनिंग क्या निकलेगी, द रेलवे कोचेज, रेलवे कोच को बताओ रेलवे कोच किसी को बनाता है कि रेलवे कोच को बनाया जाता है, बनाया जाता है। इसका मतलब ये है पैसे, जबकि ऐसा लोड पड़े बनाया जाता है, शेर को मारा जाता है, शेर मारा गया, मुझे पीटा गया, मुझे डांटा गया, इसका मतलब ये क्या होता है, पैसे, किसी ने मुझे डांटा। हमने अगर बोला कि चोर को पकड़ा गया, बताओ ये एक्टिव वॉइस है कि पैसिव वॉइस है, चोर को पकड़ा गया, पैसिव, इसका मतलब किसी ने चोर को पकड़ा, तो ये क्या बन जाएगा, पैसिव वॉइस बन जाएगा। तो ये भी क्या है, पैसिव वॉइस में है। अगला हमारा क्वेश्चन है इन द ट्रेजिक एक्सीडेंट, बहुत ही खतरनाक एक्सीडेंट में नन ऑफ द 145 पैसेंजर्स, 145 पैसेंजर्स में से कोई भी कुड सर्वाइव। अब देखो यहाँ पे कुड सर्वाइव्ड गलत, क्यों गलत, क्योंकि कुड के बाद मॉडल ऑक्सिलरी के बाद कौन सी फॉर्म आती है, बेस फॉर्म आती है। अगला इज सर्वाइविंग है क्या यहाँ पर, देखो इज सर्वाइविंग नहीं, क्योंकि बातें अभी की चल नहीं रही हैं। देखो एक्सीडेंट कब हुआ था, पहले हुआ था। अब बताओ सर्वाइव्ड, बट ये कहना क्या चाह रहे हैं, उस खतरनाक दुर्घटना में कोई भी पैसेंजर्स यात्री नहीं बच सके, नहीं बच सके। अब बताओ सकना के लिए कौन सा वर्ड हमारे पास होता है, कैन होता है, कुड होता है। तो कैन प्रेजेंट को दिखाता है, कुड किसको दिखाता है, पास्ट को। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, कुड सर। हमको पता है कुड के बाद कौन सी फॉर्म आती है, बेस फॉर्म आती है। इसका मतलब उस, उस खतरनाक दुर्घटना में 145 में से कोई भी पैसेंजर्स नहीं बच सके।
अगला हमारा क्वेश्चन क्या है, लिखा हुआ डिड द चाइल्ड, डिड आ गया, अलर्ट हो जाओ, एकदम अलर्ट हो जाओ। बताओ डिड आ गया, अब बताओ यहाँ पर क्या आएगा, वर्ब की कौन सी फॉर्म आएगी, बताओ कौन सी फॉर्म आएगी, बेस फॉर्म आएगी, तो ये गलत, पहले गलत को काटेंगे, पहले ये गलत। फॉल का पास्ट फॉर्म फेल होता है, फॉल फेल फॉलन, तो बताओ क्या हो जाएगा, फॉल हो जाएगा। यहाँ पर फॉल का मतलब क्या होता है, गिर जाना, क्या हो जाएगा, फॉल हो जाएगा। अगला हमारा क्वेश्चन क्या लिखा, डू यू, अब बताओ do you dash to see my collections, क्या आप मेरा कलेक्शंस कपड़ा देखना चाहो चाहते हो, चाहना वर्ड यहाँ पर आ गया। सबसे पहले ये गलत हो जाएगा, क्यों गलत होगा, डूड के बाद क्या सेकंड फॉर्म नहीं आते। अब यहाँ पे चेक करेंगे, लाइक का मतलब पसंद करना, गॉट का मतलब पाया, ये भी गलत, पास्ट फॉर्म है, बचा कौन सा वांट और ये, तो हम क्या कहना चाहते हैं, क्या आप मेरी बाइक देखना पसंद करेंगे, कितनी अच्छी लिया, क्या मेरा आप मेरा कपड़ा देखना पसंद करेंगे। ये शब्द जो है औरतें ज़्यादा यूज़ करती हैं। हमने जो है एक अंगूठी ली सोने की जो है, आओ दिखाते हैं जो है, क्या देखोगी, इसका मतलब क्या, डू क्या हो जाएगा, डू यू वांट, क्या देख सकती हो, देखो, इसका मतलब क्या हो जाएगा वहां पर जो है, समझ आ गया। अगला उसके बाद है हमारे पास work hard that so that you, hard work करो ताकि यू डैश, अब बताओ हार्ड वर्क करो ताकि तुम, बताओ अब ये किसको दिखा रहा है, पॉसिबिलिटी को, क्या हो जाएगा, work hard so that you may good you may get good marks, के आप अच्छा नंबर पा सको, पॉसिबिलिटी को दिखा रहा है, समझ आ गया। मतलब हमने क्या, हम क्या बोलते हैं, आप हार्ड वर्क, मतलब आपको क्या हार्ड वर्क करो, किस लिए करो, ताकि तुम पास हो सको, ये था ना, तो इसका मतलब ताकि आप अच्छा नंबर पा सको। मे का मतलब क्या होता है, सकना होता है। अगला हमारा क्वेश्चन लिखा विल ऑल ऑफ यू, क्या आप सभी लोग, विल के बाद हमेशा कौन सी फर्स्ट फॉर्म आती है, फर्स्ट फॉर्म सभी। अब देखो यहाँ पर वर्ब का यहाँ पर काम है, यहाँ पर हेल्पिंग का काम नहीं है। देखो एक शब्द होता है राइज, राइज का मतलब क्या होता है बताओ, उगना या उठना, सनराइज। एक वर्ड होता है R A Z E, raise, raise का मतलब होता है साफ करना, रेज का मतलब क्या होता है, साफ करना, जिसे हम लोग जो यूज करते हैं शेविंग क्या यूज करते हैं, रेजर यूज करते हैं। अगला हमारे पास क्या है, ये रेज वाला साफ करना। अगला क्या, रेस, रेस का मतलब क्या, दौड़ होता है। एक होता है raise, R A I S E, raise का मतलब होता है उठाना। हमने बोला कि raise your hands, raise your hand, ये raise your hands who want to attend the marriage ceremony of my brother, raise your hands who wants to, who wants to, who wants to attend the marriage ceremony of my brother. हम क्या हमने बोला, अपने हाथ उठाइए, जो जो क्या करना चाह रहा है, मेरे शादी, मेरे भाई की शादी क्या करना चाह रहा है, अटेंड करना चाह रहा है, इसका मतलब जो बारात जाना चाह रहा है। अब बताओ यहाँ पर रेज कौन सा वर्ड लगाएंगे, ये वर्ड लगा देंगे, तो इसका मतलब क्या होता है, हाथ को उठाना, ये वर्ड लिखा हुआ। इस राइज का मतलब क्या होता है, उगना, सनराइजेज। अगला हमारा question, the art of cooking, डैश एंशियंट इंडिया। अब बताओ एंशियंट अभी की बात कर रहा है, फ्यूचर की बात कर रहा है या पहले की बात कर रहा है? पहले की बात कर रहा है। अब बताओ पहले के लिए क्या, फ्यूचर के लिए क्या विल लगाएँगे? नहीं लगाएँगे। क्या बताओ इज लगाएँगे? अब यहाँ पर देखना है द आर्ट ऑफ कुकिंग, बनाने, खाना बनाने की कला, बताओ विकसित हो गई थी, मतलब किसी ने विकसित किया था, तो क्या हो जाएगा यहाँ पर? वॉज परफेक्टेड, मतलब किसी ने, किसी पे जोर डाला जा रहा है, मतलब ये पूरी हो गई, इसने कुछ नहीं किया, इस पर क्या, ये क्या की गई, इसी पे किसने काम कवर किया, तो यहाँ पे क्या है वॉज परफेक्टेड, पूरी कर दी गई थी। अगला हमारा क्वेश्चन है, लिखा हुआ है we dash respect our parents and teachers. अब बताओ यहाँ पर जो है ये क्वेश्चन कब आया हुआ है? 2013 में एफसीआई का एक बड़ा एग्जाम होता है, इसमें आया हुआ है, सीजीएल लेवल का एग्जाम ये होता है। अब बताओ यहाँ पर हम क्या लगाएँ? हमने आपको तीन वर्ड बताया था, एक वर्ड बताया था शुड और एक वर्ड क्या बताया था O U G H T ought to, और एक वर्ड हमने बताया था आपको मस्ट। हमने बताया तीनों का हिंदी मतलब होता है चाहिए, तीनों की हिंदी क्या होती है? चाहिए। ये जो हो तीनों सलाह होती है, ये सामान्य सलाह होती है, सामान्य सलाह होती है, ये सामान्य सलाह होती है, ये कैसी होती है? नैतिक सलाह होती है, जो नहीं, जिसका नहीं कवर हुआ कवर देखता रहेगा। ये कैसी सलाह होती है? नैतिक सलाह होती है। और ये कैसी सलाह होती है? बाध्यकारी सलाह होती है। कैसी सलाह? बाध्यकारी सलाह। अब बताओ इसमें कौन सा लगाएँगे? बताओ पेरेंट्स, पेरेंट्स और टीचर्स की रिस्पेक्ट करना, बताओ कैसी सलाह है? नैतिक सलाह है। क्या हो जाएगा? ऑट टू हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑट टू। समझने में कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, what dash, what dash it dash it dash wonderful. अब देखो यहाँ पर इज कुकिंग, इस देखो जहाँ पर इज आया हुआ है वहाँ पर पास्ट नहीं आएगा, जहाँ पर इज आया, क्योंकि जो घटना होगी साथ ही में होगी ना, तो यहाँ पर इज आया हुआ, यहाँ पर पास्ट वाले वर्ड आए, इसका मतलब ये क्वेश्चन हमारा क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा। यहाँ पर आर आया हुआ है, बात तो हो सकती है ठीक, यहाँ पर इसमें ये भी प्रेजेंट में, ये भी प्रेजेंट, बात सही हो सकती है। वर यहाँ पर इसमें मतलब ये प्रेजेंट में और ये किसमें? पास्ट में, तो ये भी गलत बचा, मत एक विकल्प ये बचा, ये बचा। इसमें देखते हैं क्यों ऐसा हुआ गलत, क्योंकि जब दो घटनाएँ होती हैं तो ये तो घटना दोनों साथ साथ होनी चाहिए, या तो प्रेजेंट में होगी घटना, ये तो किसमें होगी? पूरी पूरी पास्ट में होगी। जैसे एग्जाम हमने बोला कि एक राजा था, वह बहुत बहादुर था, तीसरा वह ईमानदार आदमी है। बताओ, एक राजा था, बहुत बहादुर था, वह एक ईमानदार आदमी है। बताओ बात सही है? क्या बोले? <laughs> एक राजा था, वह बहुत बहादुर था, वह बहुत ही ईमानदार आदमी था। तो जब बातें पास्ट की तो पास्ट की बात करेंगे फिर जो है हमने बोला कि आप जो है बहुत मेहनती हो, सुबह सोकर उठते हो और आप जो है, आप जो है बेईमान थे।
इसका मतलब कहने का मतलब जब भी दो घटनाएँ होती हैं तो ये तो प्रेजेंट में रहे, ये तो किसमें रहे, पास्ट में रहे। तो ये प्रेजेंट में है, ये पास्ट में है, ये इधर ये पास्ट में, ये प्रेजेंट में, तो ये दोनों गलत हो जाएगा। अब देखो व्हाट डैश इट लिखा हुआ है। अब बताओ इट के लिए हम कौन सा वर्ड लगाते हैं, यहाँ पर इज लगाते हैं। और यहाँ पर इट के बाद जो है जो वर्ड इट बताओ किसको दिखाता है, एक को दिखाता है। यहाँ पर इट के बाद आर नहीं लगता, क्या लगता है यहाँ पर इज। व्हाट इज कुकिंग, क्या पक रहा है। इट स्मेल्ड, सॉरी यहाँ पर भी क्या आ जाए, पास्ट के वर्ड यहाँ पर भी आ जाएंगे। यहाँ पर ये गलत वर्ड हो गया, यहाँ पर ये मिस, यहाँ पर क्या हो जाएगा, इट स्मेल्स। सेंटेंस पूरा क्या हो जाएगा, क्योंकि ये ऑप्शन क्या है, गलत है। What are you, sorry sorry यहाँ पर ये क्या है, ये वाला विकल्प सही, क्योंकि यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, यू लिखा हुआ है। लिखा है व्हाट आर यू, क्योंकि जो वर्ब यूज की गई है वो किसके हिसाब से यूज की गई है, यू के हिसाब से यूज की गई है। व्हाट, आप बोलते भी व्हाट आर यू कुकिंग, इसका मतलब ये हो जाएगा इट। अब क्या लगाएंगे हम, इसमें से लगाएंगे, तो कौन सा विकल्प हो जाएगा हमारा, सी वाला हो जाएगा। अगला हमारा question, the students is yet to. अब एक बात और समझना, देखो 99% जगह पर, कितने परसेंट जगह पर, 99% जगह पर अगर टू आया हुआ है, समझना, अगर टू आया हुआ है तो उसके बाद 99 समझ गए, 99.9 मान लो उसे, समझ में आ गया। अधिक एक आध अपवाद है जो बताएंगे जब वर्ब और पढ़ाएंगे आगे। मोस्टली अधिकांशता या हर जगह ही मान लो टू के बाद हमेशा मेन वर्ब की बेस फॉर्म आती है। कैसी फॉर्म, बेस फॉर्म आती है कहीं पर। जैसे हमने बोला आई वांट टू गो, अब बता टू के बाद क्या आया, go. She wants to teach, to के बाद क्या आ गया, टीच। हमने बोला दे वांट टू स्टडी, क्या हो गया, फर्स्ट फॉर्म आ गया। इसका हर जगह पे कौन सी आती है, फर्स्ट फॉर्म। अब देखो यहाँ पर टू लिखा हुआ है, यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, कंप्लीशन गलत। अब देखो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, कंटिन्यू। क्या कहना चाहिए, the student is yet to dash his task, मतलब विद्यार्थी को क्या करना चाहिए, अभी अपना क्या काम करना चाहिए, क्या पूरा करना चाहिए। अब देखो एक वर्ड यहाँ पर क्या है, कंटिन्यू, यहाँ एक क्या है, कंप्लीट, यहाँ पर भी है, ऑप्शन डबल हो गए हैं, ये कंपीट है। कंपीट का मतलब क्या होता है, प्रतियोगिता करना होता है, कंपटीशन से बना हुआ है। तो हर मतलब स्टूडेंट्स इज येट मतलब विद्यार्थी को अभी भी अपना काम क्या करना है, पूरा करना है। क्या हो जाएगा, कंप्लीट, टू कंप्लीट। ये कंपीट वर्ड लिखा हो, कंपीट का मतलब क्या होता है, कंपटीशन करना होता है। अगला है Arun has dash his work. अब बताओ हैज के बाद, बताओ यहां पर हैज के बाद, हैव के बाद और किसके बाद, हैड के बाद अगर वर्ब आती है तो वो वर्ब कौन सी होती है, पास्ट पार्टिसिपल। वर्ब की कौन सी फॉर्म, थर्ड फॉर्म। अब बताओ ये होगा नहीं, ये होगा नहीं, बताओ क्या ये होगा नहीं, क्या हो जाएगा, कंप्लीटेड हो जाएगा। अगला हमारा क्वेश्चन ये है आई विश आई डैश अब यहां पर देखो समझना बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखो आई के साथ जो वर्ब यूज करते हैं, ये तो एम यूज करते हैं प्रेजेंट में, पास्ट में क्या यूज करते हैं, वॉज यूज करते हैं। ये तो हमको पता था हमको जो है। अब नई चीज क्या इसमें है, देखो यहाँ पर जब भी, जब भी सपोजिशन की बात हो, किसकी बात हो, सपोजिशंस। अभी समझाते हैं सपोजिशन, या सपोजिशन नहीं समझ पा रहे हो तो इमेजिनेशन समझ जाओ। इमेजिनेशन का मतलब क्या होता है बताओ, इमेजिनेशन का मतलब क्या होता है, कल्पना। जब भी किसकी बात हो, अपनी, बताओ किसकी बात हो, अपनी कल्पना की बात आ जाए, समझना किसकी बात आ जाए, कल्पना की बात आ जाए, तो हम ना एम लगाते हैं ना क्या लगाते हैं, वाज लगाते हैं। फिर क्या लगाते हैं, चाहे सब्जेक्ट कोई भी हो, हम क्या लगाते हैं, फिर वर लगाते हैं। समझना क्वेश्चन में बहुत आते हैं। जब भी आई के साथ क्या लगाते हैं, एम लगाते हैं, और क्या लगाते हैं, वॉज लगाते हैं। ही के साथ क्या लगाते हैं, इज लगाते हैं, वॉज लगाते हैं। लेकिन जब भी बातें किसकी आ जाएं, आन की बात आ जाए, अपनी कल्पना की बात आ जाए, किसी कल्पना, अपनी कल्पना की बात आ जाए, तो फिर हम ना इज लगाएंगे, ना आर लगाएंगे, ना एम लगाएंगे, कुछ भी नहीं लगाएंगे। हम केवल क्या लगाएंगे, किस पे ध्यान देंगे, कल्पना पे ध्यान देंगे। तो फिर हम क्या लगा देंगे, हम वर लगा देंगे। जैसे हमको बोलना था कि विश की बात, जैसे हमको काश मैं राजा होता, काश मैं प्रधानमंत्री होता, तो कैसे बोलते हैं, if I were a king, अगर मैं चिड़िया होता तो मैं आकाश में उड़ता। कैसे बोलेंगे, if I were a bird I would fly into the in the sky. इसका मतलब अगर मैं चिड़िया होता, इसका मतलब क्या, इफ, कल्पना करें नहीं करें, क्या वर्तमान में है चिड़िया आप, नहीं है, इसका क्या करें, कल्पना कर रहे हैं, विश कर रहे हैं, अगर मैं चिड़िया होता, if I were a bird I would fly in the sky, आकाश में उड़ता। अगर मैं ऑफिसर होता, if I were an officer, तो क्या करते आप, I would sent her in jail, तो मैं क्या करता, उसको क्या करता, जेल भेज। इसका मतलब जब कल्पना की बात चलती है तो हम वाज नहीं लगाते, चाहे सब्जेक्ट कोई भी ही हो, शी उससे मतलब नहीं, क्या लगाते हैं फिर, वर लगाते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन लिखा हुआ है, my servant dash with all my money, मेरा नौकर विथ ऑल माई पैसे के साथ क्या गया है, भाग गया है। अब बताओ है क्या, बताओ सर्वेंट सिंगुलर है, सिंगुलर सब्जेक्ट क्या बताओ, सिंगुलर के बाद हैव लगता है, नहीं लगता। अगला है हमारे पास वॉज रन अवे। अब अगर वॉज रन तो लग जाएगा, लेकिन मतलब क्या निकलेगा, माई सर्वेंट रन अवे, मेरा नौकर भाग, मतलब मेरा नौकर, मेरे नौकर को भगा दिया गया, मेरे नौकर को जैसे शेर को क्या कर दिया गया, मार दिया गया, मुझे क्या कर दिया गया, पीट दिया गया। इसका मतलब क्या हो जाएगा, नौकर क्या, नौकर को भगाया नहीं गया, नौकर क्या किया, भाग गया। और क्या लेकर भाग गया, विथ ऑल माई मनी। तो क्या हो जाएगा, हैज लगा यहाँ पर, और हैज के बाद कौन सी फॉर्म आती है, थर्ड। तो पहली फॉर्म होती है रन, दूसरी होती है रैन, और तीसरी क्या होती है, रन होती है। तो यहाँ पर थर्ड फॉर्म में क्या होती है, रन होती है, रनिंग। अब एक बात और बता दें आपको, डायरेक्ट जो है आईएनजी वाली फॉर्म कभी नहीं आती किसी भी वर्ड में, समझना, डायरेक्ट किसी भी वर्ड में आईएनजी वाली फॉर्म नहीं आएगी इस बिना is M R was were के, ना ही डायरेक्ट थर्ड फॉर्म कभी आएगी। अगर आईएनजी वाली फॉर्म आएगी तो is M R was were के बाद ही आएगी।
डायरेक्ट अगर कोई कार लगा दे आईएनजी लगा दे तो ये क्या है, गलत है। यहाँ पर क्या is M R कुछ आया हुआ है? नहीं, तो लगेगी नहीं आईएनजी फॉर्म, क्योंकि हमने पढ़ा था is M R was were के बाद क्या आती है, आईएनजी फॉर्म आती है। उसी तरीके से थर्ड फॉर्म भी कभी एक साथ नहीं आती, तुरंत आ जाए। थर्ड फॉर्म कब आती है, हैज हैव हैड के बाद आती है। तो यहाँ पर हमारा विकल्प क्या हो जाएगा, हैज रन ऑफ, भाग गया। नाइट केम, रात आ गई, पास्ट का वर्ड ये है, and night came on and the room, रात घटित हो गई, रात हो गई, डैश डार्क। अब बताओ इज लगेगा यहाँ पर, केम बताओ कौन सी फॉर्म है, कम केम कम, केम कैसे फॉर्म, पास्ट की वर्ड है ये जो है। इसका यहाँ पर क्या लिखा हुआ, हमने बताया कि जब भी हमने बोला था एक राजा था, वह बहुत बहादुर था, वह ईमानदार है, बात सही है ये नहीं, क्योंकि बातें जब पास्ट की हो रही हैं तो बातें पास्ट ही में होनी चाहिए। फिर ना केम, केम वर्ड कब का है, पास्ट का है, तो ऐसा वर्ड लगाएंगे जो पास्ट का वर्ड हो, समझना, ऐसा वर्ड लगाएंगे जो कैसा, किसका वर्ड हो, पास्ट का। क्या बताओ ये पास्ट का वर्ड है, क्या बताओ ये पास्ट का वर्ड है, क्या बताओ ये पास्ट का वर्ड है, तो क्या हो जाएगा, ग्रीव हो जाएगा। समझ में आया, क्योंकि ये कौन सा वर्ड है, पास्ट, ग्रो ग्रीव ग्रोन, ग्रीव का कब का वर्ड है, पास्ट का। अगला हमारा क्वेश्चन ये है, come what dash I shall adhere, adhere का मतलब सपोर्ट करना, टू माई प्रिंसिपल्स, कुछ भी हो, कुछ भी हो तो होता है जो इसका वो होता है, होता है कम what में, चाहे कुछ भी हो, ये एक फ्रेज होता है पूरा वो कम what में। अगला है the date of the function dash been, been आ गया है, बताओ बीन कब आता है, बताओ बीन कब आता है, वास के बाद क्या बीन आता है, नहीं आता। क्या बताओ इसके बाद बीन आता है, नहीं आता। है इसके बाद आता है, के बाद आता है। बात किस चल रही है, डेट की बात चल, डेट कैसा वर्ड है, सिंगुलर वर्ड है, एस तो लगा नहीं है, तो क्या लगा दें यहाँ पर, has not been decided yet, क्योंकि बीन का जो यूज करते हैं किसके बाद करते हैं, has have had, is am are was were का बीन नहीं लगाते, is M R was were के बाद बीइंग लगता है, बीन नहीं लगता। अगला हमारा क्वेश्चन ये है, this package was suppose dash yesterday. अब बताओ यहां पे लिखा हुआ सपोज्ड या पैकेज सब वाज सपोज्ड, अब बताओ क्या किया गया था, सपोज किया गया था, क्या हो जाएगा यहाँ पर, टू बी डिलीवरिंग गलत हो जाएगा, टू बी क्या हो जाएगा, डिलीवर्ड, के इसे क्या किया गया है, भेजा गया है। ये थोड़ा टेक्निकल क्वेश्चन ये है, इसे क्या किया, पैकेज को क्या, पैकेज ने किसी को नहीं भेजा है, पैकेज को क्या किया गया है, भेजा गया है।